बच्चों, चैप्टर हम पढ़ चुके हैं, अब हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। क्या प्रश्न है? सही विकल्प के आगे सही का निशान लगाइए। प्रश्न नंबर एक है, चुन्नू ने अपने बगीचे में क्या कार्यक्रम रखा? चुन्नू ने अनोखी बाल सभा का कार्यक्रम रखा था। चुन्नू ने कार्यक्रम का समय कौन सा चुना था? दोपहर का समय चुना था। अनोखी बाल सभा का संचालन किसने किया? चुन्नू ने। बाल सभा में सुनाई गई कोई रचना अन्य साथी क्या नहीं करेगा? पुनः नहीं सुना सकता था। खैर प्रश्न है हमारा, उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। पॉइंट नंबर वन है, ने कविता सुनाई। किसने? चिंटू ने या पिंकी ने? पिंकी ने। पॉइंट नंबर टू, किसने चुटकुला सुनाया? दिव्या ने, चंपक ने? चंपक ने। पॉइंट नंबर थ्री, ने कविता सुनाई। किसने? चंपक ने, बिट्टू ने? बिट्टू ने। डैश ने चुटकुला सुनाया। किसने सुनाया था चुटकुला? बंटी ने। कविता किसने सुनाई थी? बिट्टू ने या कालू ने? कालू ने। गह प्रश्न है हमारा, सही कथन के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। चुन्नू सब बच्चों को लेकर बंटी के घर गया? नहीं, बंटी के घर नहीं गया था। बगीचे में अनोखी बाल सभा के बच्चों के लिए कुर्सियां बिछाई गई थी? नहीं बिछाई गई थी। चुन्नू की कविता पर किसी ने ताली नहीं बजाई? गलत। बंटी के चुटकुले में घर की मालकिन और भिखारी दो पात्र थे? बिल्कुल सही। चंपक के चुटकुलों में दो वैज्ञानिक और एक नौकर, कुल तीन पात्र थे? नहीं, एक वैज्ञानिक और एक नौकर था। बच्चों, यह लिखित प्रश्न क प्रश्न आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। ख प्रश्न कर रहे हैं हम, रेखा खींचकर परस्पर संबंध वाक्यांशों का सुमेल कीजिए। मैच द फॉलोइंग. एक शहर है टिम्बकटू, लोग वहां के हैं बुद्धू। मक्खी बोली जा जा पहले मुंह तो धो आप पानी से। पापा कहते पढ़ो लिखो कुछ, लाओ पाठ सुनाओ। बाबा कहते आओ बैठो दूध मलाई खाओ। ब्याह करूंगी मैं बेटे से, धूमा मल हलवाई के। ओके बच्चों, ये लिखित प्रश्न उत्तर करते हैं अब हम। बच्चों, यह प्रश्न उत्तर आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। प्रश्न नंबर वन है, अनोखी बाल सभा में बंटी ने जो रचना सुनाई उसे लिखिए। अनोखी बाल सभा में बंटी ने चुटकुला सुनाया था। पिंकी ने कौन सी रचना सुनाई थी? पिंकी ने एक कविता सुनाई थी। दिव्या द्वारा सुनाई गई रचना लिखिए। दिव्या ने एक कविता सुनाई थी।
कालू ने अनोखी बाल सभा में क्या सुनाया था, उसे लिखिए। कालू ने अनोखी बाल सभा में एक कविता सुनाई थी। लट्टू घूम रहा सरसर, घूम रहा है सारा घर, मैं भी घूम रहा हूँ साथ, गिरा गिरा मैं पकड़ो हाथ। प्रश्न नंबर पाँच है, चुन्नू ने अपनी बारी आने पर क्या सुनाया, उसे लिखिए। चुन्नू ने अनोखी बाल सभा का संचालन किया। चुन्नू ने बाल सभा को संबोधित किया और कहा, सुनो साथियों, आज की अनोखी बाल सभा में आप अपनी पसंद के चुटकुले व कविता सुना सकेंगे। एक बात ध्यान रहे, आज की बाल सभा में सुनाई गई कोई रचना अन्य साथी पुनः नहीं सुनाएगा। ओके बच्चों, यह प्रश्न उत्तर आपको अपनी नोटबुक में करने हैं।